हेलो, तमस्कार दोस्तो, स्वागत करते हैं हमारे यूटुब चैनल टेकावटिन, आज हम बात करेंगे पेटियम SBA करेजिकार के बारे में, आजकल अगर आपने पेटियम यूज करते हो तो आपने देखा हुआ कि पेटियम पर SBA क्रेजिकार का ओफर जो है वो शो हो रहा है मेरे को भी गायज आज सुभा ही ये शो हुआ था तो मैंने इसको अपलाई भी कर दिया है तो अपलाई करते वक्त क्या क्या इसकी प्रोसेस थी कैसे मैंने इसको अपलाई किया है और मेरा अप्रूव हुआ है कि रिजेक्ट मैं आपको सब बताऊगा और अगर अप्रूव हुआ है तो उसके पीछे क्या ट्रिक्स की ये भी मैं बताऊंगा बने रही है पूरी वीडियो पे अंत तक देखेगा और इंजोई कीजेगा अपने SBAE क्रेजिट कार्ड को जैसा कि आप ओनलाइन स्वापिंग में देख सकते हो कि SBAE क्रेजिट कार्ड के इतने ज्यादा फायदे होते हैं वह फायदे आप सभी उसको कार्ड के बाद ले सकते हो सबसे पहले पात करते हैं कि यह है SBAE का क्रेजिट कार्ड कैसे बाकी कार्ड से अलग है सबसे पहले हम इसे कंपेर करेंगे चार कार्ड फिरता प्रेटियम SBAE कार्ड सिलेक्स सबसे लेक्साइब कार्ड और इमेजुन पे आइसी से बैंक कार्ड तो गाई जो एञ्यों फीच है पेतियम सब्थ ड़ ऐन Bea का इसे चार की बागे और अगर आप इन Сलेक्ट पे और लाके को देटे बार तो आपकी ऑनमील फीच है वह वह कि Clay ये पेटियम SBI में ऐसा कुछ भी नहीं है, फ्लिपकाट एक्सिस बैंक में भी सेम है, अगर हम 2 लाक्ट पे स्पेंट का देते हैं, तो ये वेवोफ हो जाएगी, Amazon में भी ऐसा कुछ नहीं है, जाज इस हाई नहीं तो क्या ही ये अन्यूल की लेंगे, पेटियम के हम कुछ भी करेंगे तो 2-5% का कैश बैक आएगा, SBI काड में पेटियम में 2-3% का तो रिफंड है वो आएगा, फ्लिपकाट एक्सिस बैंक काड में 5% का स्पेंड में कैश बैक आता है, फ्लिपकाट पर जो भी हम स्पेंड करेंगे, वो एमेजन बेगी सेम, 5% का आता है नोन प्राइम मेंबर को, और 3% आता है नोन प्राइम मेंबर को, और बाकी सभी कार्ड पे, सभी कार्ड या एप पे 1% का तो कैश बैक है, वो मिलता है, फ्लिपकाट एक्सिस बैंक क्रेजिट कार्ड में 1,5% मिलता है, पर जो आजाता है अब गाइज बात करते हैं में मुद्ध पर जो की है कि हम इसे कैसे हासिल कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले तो आपका पेटियम में अकाउंट होना चाहिए अगर वो 3-4 साल पुराना अकाउंट है या 2 साल भी पुराना अकाउंट है तब भी 98% chances है कि आपका जो पेटियम SBA card है वो अप्रूब हो जाएगा वो भी बहुत अच्छी खासी लिमिट के साथ तो जैसे कि मेरा इसमें अकाउंट 4 साल पुराना था तो जैसे ही मैंने आज कोल किया मेरी EQC हुई अप्रूब हुआ उसके बाद direct मेरे को अप्रूबल मिल गया और वो भी 220,000 रुपे की लिमिट के साथ जो कि बहुत अच्छी खासी लिमिट है और गाईज SBA का card जैसे कि आपको पता है कि हर जगा काम आता है SBA हर बार उचना कुछ कभी Amazon पे कभी कहीं ओफर लेके आता ही रहता है और इसका सबसे बड़ा benefit है इस पे हम 75% जैसे 2,00,000 का 75% हम direct अपने Paytm में डाल के अपने account में transfer कर सकते हैं वो भी बीना किसी चार्ज के जो की इसका सबसे बड़ा benefit है जिसके लिए ही मैंने इसको लिया है कि कई बार पैसे की जुरूरत पढ़ गई तो मैं इसको direct इसमें से निकाल के अपने bank account में डाल सकता हूँ जैसे आप देख सकते हैं कि किसी और card में जब हम credit card to bank transfer करते हैं तो कुछ नगूच चार्ज लगते ही है दो से 3% के साथ तो guys अगर आपको ने apply अभी तक नहीं किया है तो जल्दी apply कीजिए और ये कुछ ही समय के लिए offer है अगर कोई आपको दूविदा परिशानी है तो आप comment में बताईए मैं आपको जल्द से जल्द इसका solution दे दूँगा और guys thanks for watching make sure to subscribe us subscribe करें बीना कहीं मत जाईएगा मैं और भी आपके लिए ऐसी useful videos बनाता रहूँगा